Hello students, I am Stuti Gupta, your maths teacher. Today we start class 10th math chapter 15 probability introduction of probability. तो देखिए हमारा जो फर्स्ट कंसेप्ट है वो है probability, the relative possibility that an event will occur. ठीक है, तो हमारे पास प्रोबेबिलिटी क्या होती है? प्रोबेबिलिटी होती है कोई भी इवेंट है आपके पास, ठीक है, उसके आने के क्या चांसेस हैं, ओके, इवेंट के होने के क्या चांसेस हैं, उसे आप बोलते हैं relative possibility that an event will occur. Okay, तो अब ये देखिए प्रोबेबिलिटी को हम डिनोट जो करते हैं वो है पी, एक इवेंट हो गया आपके पास ई, ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं हमारे पास number of, number of favourable, favourable outcomes. हम एग्जाम्पल करेंगे उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है बेटा। टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, ठीक है, ये हमारे पास क्या होती है प्रोबेबिलिटी। ओके बेटा, अब देखिए जैसे हमारे पास एक एग्जाम्पल है, जैसे हमने एक वन कॉइन, वन कॉइन को हमने क्या किया, टॉस किया, ठीक है, वन कॉइन is tossed, तो नंबर ऑफ आउटकम क्या आएंगे उसके कॉइन के, बताइए। कॉइन के, अ, आउटकम क्या होते हैं, उसमें हेड होता है और टेल होता है, तो मतलब आने के जो आउटकम आने के चांसेस हैं वो क्या हैं, टू हैं, दो ही आ सकते हैं, जहाँ तो हेड आएगा जहाँ टेल आएगा, तो नंबर ऑफ जो आउटकम आएंगे उसके टोटल वो कितने आएंगे, टू आएंगे। क्लियर है बेटा। और वो, अ, जिसको आप आउटकम जो आएंगे उसको हम एक, अ, सैम्पल स्पेस में लिखेंगे। ये एस डिनोट होता है सैम्पल स्पेस के लिए, ये करली ब्रैकेट होती है, इसमें जैसे आउटकम आए हमारे एच ओ टी, तो ये आ गया एक, अ, वन कॉइन टॉस की सैम्पल स्पेस आ गई आपके पास एच ओ टी, ठीक है। एक और हम अगेन एग्जांपल ले रहे हैं सेकंड वाली, वन डाई is tossed, ठीक है, when one die is tossed. Okay बेटा, डाई को आपने टॉस नहीं, सॉरी रोल, क्या आएगा इसके लिए, रोल्ड, डाई को आप रोल्ड करेंगे, ठीक है, टॉस ऊपर नहीं फेंकेंगे, रोल्ड करेंगे। ओके, तो उसके लिए हमारे पास नंबर ऑफ आउटकम कितने आएंगे, नंबर ऑफ आउटकम्स, तो डाई जो है बेटा, अ, हमारे पास उसमें हमारे पास उसके जो फेसेस होते हैं ना डाई के, वहाँ पे सिक्स फेस होते हैं, ठीक है, तो वो सिक्स के सिक्स आने के चांसेस हैं। ओके बेटा, तो मतलब हमारे पास टोटल नंबर आएंगे वन से लेके सिक्स तक, वन टू three four five and six. तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने हो गए, वो आ गए सिक्स। ठीक है बेटा, तो मतलब हमारे पास जो सैंपल स्पेस बनी इसकी वो क्या बनी, one two three four five and six ये, ठीक है। और नंबर ऑफ आउटकम ये वाले थे और टोटल कितने हो गए, सिक्स काउंट करके। ओके, तो ये हमारे पास सैंपल स्पेस आ गई इसकी। ओके बेटा, अब आपके पास नेक्स्ट जो है वो ये है, अ, जैसे Probability है किसी इवेंट की, ओके, वो वन है मानो। ओके बेटा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, तो ये जो ई है ना, E is a event is called, इसको हम बोलेंगे श्योर इवेंट। क्या बोलेंगे, श्योर आर सर्टेन। ठीक है, sure or certain event. Clear है बेटा। जैसे बेटा आपको बोला गया था, आ, आपको क्या करना है, जो ये हमने डाई लिया, ठीक है, कि हमें नंबर चाहिए, आ, less than or equal to six. ठीक है, तो इसमें तो less than or equal to six total number six ही है, तो सिक्स अपॉन सिक्स क्या आ जाएगा, वन। तो ये हमारा बन गया श्योर इवेंट। ओके बेटा, नेक्स्ट हमारे पास है P probability of event is equal to zero. तो ज़ीरो क्या है हमारे पास, ठीक है बेटा, ज़ीरो क्या है, ज़ीरो यहाँ पे ई जो है वो क्या, अ, अ, इसको आप बोलेंगे impossible event. E is called impossible event. इसके लिए एग्जाम्पल, इम्पॉसिबल इवेंट के लिए एग्जाम्पल ये है कि जैसे, आ, आपको बोला गया है कि ये जो डाई है, ठीक है, आपने डाई थ्रो की, ओके, तो डाई में आपको क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है, E is a event, E is a event, number of number appears on die is multiple of seven. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो नंबर डाई है वहाँ पे तो टोटल नंबर सिक्स ही है, यहाँ पे सेवन तो है ही नहीं कोई। तो ये क्या हुआ आपके पास, इम्पॉसिबल इवेंट। ओके, अगेन सुन लीजिए, आपके पास क्या है, ई इवेंट है और वहाँ पे आपको बोला गया है इस इवेंट में जो नंबर आना चाहिए वो मल्टीपल ऑफ सेवन होना चाहिए। बट बेटा डाई के सैंपल स्पेस में आप देखिए उसके पास तो कोई ऐसा फेस ही नहीं है जिसके, जिसके ऊपर सेवन नंबर है, तो it means यहाँ पे मल्टीपल ऑफ सेवन कोई नहीं है, तो इसलिए ये इवेंट क्या हुआ, ज़ीरो। मतलब ये इवेंट, इवेंट जो है आपके पास इम्पॉसिबल। यहाँ पे ई की इवेंट की जो Probability आएगी ज़ीरो पॉइंट सिक्स आएगी, वो है इम्पॉसिबल इवेंट। ओके बेटा, ठीक है, तो हम लिख लेते हैं, जब हमारे पास एग्जाम्पल ले रहे हैं बेटा, जब हमारे पास इवेंट क्या होता है is equal to zero upon six, तो वो ज़ीरो हुआ, इज़ इम्पॉसिबल इवेंट। ठीक है, आगे देखिए, अब आपको बोला गया है जो Probability है वो क्या है, ज़ीरो के किसी भी इवेंट की Probability ज़ीरो के इक्वल भी हो सकती है और उससे बड़ी होगी, और किसी भी इवेंट की जो Probability है वो क्या है, वो हमेशा लेस देन और इक्वल टू वन ही होगी। ठीक है बेटा, वो वन से ऊपर नहीं हो सकती, वन से बड़ी नहीं हो सकती, और ना ही आपके पास Probability आप देख रहे हैं नेगेटिव है। ठीक है बेटा, तो ये बातें आपको क्लियर करनी है क्योंकि आपकी एक्सरसाइज में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं सारे। ठीक है, अब आपके पास ई एंड ई नॉट जो है बेटा वो क्या है, वो है हमारे पास, अ, यहाँ पे ई और ई नॉट जैसे ही हमारे पास आया बेटा, जैसे आपके पास ये Probability of E plus Probability of E naught is equal to one है, तो हमारे पास E event and E not event जो है वो क्या हो जाएँगे, आर कॉल्ड कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। ठीक है, आप इनको क्या बोलेंगे बेटा, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। क्लियर है बेटा। अब यहाँ पे एक एग्जांपल ले रहे हैं हम। ठीक है, हमने ऊपर देखा एक डाई टॉस ही, उसकी सैंपल स्पेस आई थी हमारे पास, अ, वन से लेके सिक्स तक नंबर आए थे। ठीक है, अब एक इवेंट है आपके पास, जैसे E be the event, okay, यहाँ पे आपको बोला है getting even numbers on die. ठीक है, तो इस इवेंट में आपके पास जो इवन नंबर आने हैं तो Probability ऑफ इस इवेंट की क्या हो जाएगी, इवन नंबर आपके पास क्या होते हैं, टू और फोर और सिक्स आएँगे इस, इस सैंपल स्पेस से, तो मतलब थ्री अपॉन फेवरेबल आउटकम कितने हुए, थ्री, टोटल कितने हुए सिक्स, तो आ गया हमारे पास वन बाय टू। ठीक है, अब बेटा हमें निकालना है, हमें फॉर एग्जांपल निकालना है ई नॉट, इसको हम डिनोट करते हैं ई नॉट से। ओके, अब हमारे पास P E plus E naught is equal to one है, तो हमारे पास ये वन बाय टू वैल्यू दी है। अब ई नॉट की आप वैल्यू निकाल सकते हैं, यस, तो ये ई नॉट हमारे पास क्या आ जाएगा, one minus one by two, तो ये हो जाएगा two, two minus one, two minus one by two, तो ये आ जाएगा वन बाय टू। ठीक है, तो मतलब हमारे पास ई नॉट की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे, वन बाय टू। ओके, इसको आप क्या डिनोट करते हैं, ई डैश है, तो ये क्या होता है, E dash is equal to E sorry is equal to not, क्या लिखेंगे आप, is equal to बेटा not E event, ठीक है। तो ई नॉट का मतलब ई एंड not ई, मतलब वहाँ पे जो पी, ये Probability of E event है तो वो इसमें नहीं है। मतलब जैसे हमारे पास ये सैम्पल स्पेस है बेटा one two three four five and six है ना, तो यहाँ से हमने ये पिक कर लिए थे इवन वाले नंबर, ओके। तो ये जो रिमेनिंग आपके पास बच गए ऑड नंबर, ये ई नॉट हुए। क्लियर है बेटा? ई नॉट कौन से हुए, जो रिमेनिंग बच गए वो आपके पास ई नॉट हुए। तो तभी ये हमारे पास E and E not are called complementary events, okay. तो नेक्स्ट आगे देखिए आप, elementary event. An elementary, an event having only one outcome is called an elementary event, ठीक है। अब जैसे हमारे पास एक इवेंट है ई, तो हमें बोला गया है नंबर अपेयर्स ओनली वन, तो हमारे पास जो डाई का है नंबर वो ओनली वन आना चाहिए। तो इस इवेंट में जो हमारे पास, अ, आउटकम है वो क्या आया, ओनली वन, तो इसी को बोलेंगे हम एलिमेंट्री इवेंट, ओके। क्लियर है? तो ये हमारे पास होता है जिसमें an event having only one outcome, जिसमें हमारे पास ओनली वन आउटकम आता है उसको हम बोलते हैं एलिमेंट्री इवेंट, ओके बेटा। नेक्स्ट आपने पढ़ना है डेक ऑफ प्लेइंग कार्ड्स के बारे में। डेक ऑफ प्लेइंग कार्ड्स जो होते हैं बेटा, हमारे पास टोटल कार्ड्स होते हैं फिफ्टी टू होते हैं, ठीक है। तो हम इसको डिवाइड करते हैं टोटल फोर सूट्स में, ठीक है। तो ये फोर सूट जो आते हैं हमारे पास, ये फिफ्टी टू कार्ड्स हैं, इसको हम फोर सूट्स में डिवाइड करते हैं। फोर सूट्स मतलब फोर ग्रुप में, तो थर्टीन थर्टीन का ये ग्रुप होता है बेटा, ठीक है। ये थर्टीन है कार्ड्स। अब ये थर्टीन जो कार्ड हैं, फर्स्ट जो है हमारे पास स्पेड्स है, सेकंड जो है हमारे पास हार्ट है, और नेक्स्ट है हमारे पास <clears throat> spade लिख लीजिए, नेक्स्ट हमारे पास है डायमंड, और थर्ड है हमारे पास क्लब, ठीक है। अब जो स्पेड है ये होता है ब्लैक कलर का, ठीक है। अब हार्ट है वो रेड कलर का, और डायमंड भी रेड कलर, और ये ब्लैक कलर क्लब, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे thirteen card, thirteen card each हो गए ईच सूट के, ठीक है। अब यहाँ थर्टीन कार्ड में हमारे पास एक होता है एस कार्ड, और प्लस इसमें होते हैं हमारे पास तीन होते हैं फेस कार्ड, और बाकी जो रिमेनिंग बच गए थ्री और वन फोर, फोर और ये नाइन, ठीक है, टोटल कार्ड नाइन। ऐसे सब में है one three plus nine. One है एस कार्ड और प्लस है फेस कार्ड और प्लस है नाइन, ठीक है। तो ये हमारे पास सब में ऐसे ही है, एस कार्ड भी होता है इसमें वन और प्लस थ्री फेस कार्ड है हमारे पास और plus nine, one three plus nine, ace card plus face card plus nine जो अदर कार्ड्स हैं, ठीक है। ये आ गया हमारे पास इसका डिस्ट्रीब्यूशन आ गई कार्ड्स की। ओके बेटा, अब फेस कार्ड में आप बोलेंगे एस कार्ड कौन से होते हैं जो जिसमें ए लिखा होता है, एस कार्ड, ठीक है। अब फेस कार्ड कौन से हैं आपके पास? फेस कार्ड जैसे हमारे पास आ गया किंग, क्वीन और दूसरा कौन सा है, जैक, तो ये है फेस कार्ड, ठीक है। इनके आप देखते हैं कार्ड्स पे फोटो बनी होती है, तो ये हमारे पास क्या होते हैं, फेस कार्ड होते हैं। ओके, ये कार्ड्स की डिस्ट्रीब्यूशन है, ऐसे ये भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे आपको आगे। ओके, तो thank you, introduction complete.